Hello friends, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ ten skin care resolution for the new year. हम अक्सर न्यू ईयर पे कोई ना कोई रेजोल्यूशन बनाते हैं, हमेशा यही सेट करते हैं कि इस साल हम ये करेंगे, इस साल हम ये करेंगे। बट मैंने इस साल skincare के कुछ रेजोल्यूशन सेट किए हैं। I hope मैं उनको फॉलो करूंगी। मैंने आज तक कभी ये टेन रेजोल्यूशन को फॉलो नहीं किया, बट मैं आप लोगों को भी यही रिकमेंड करती हूँ कि न्यू ईयर पे आप भी ये टेन skincare रेजोल्यूशन जरूर करें फॉलो। तो वो कौन से टेन skincare रेजोल्यूशन है जो इस साल आप लोगों ने करने हैं follow. So please guys, let's start it. So first skin care का रेजोल्यूशन इस साल आप लोगों ने ये सेट करना है कि डेली अपने फोन की स्क्रीन को करना है क्लीन, क्योंकि जब हम अक्सर फोन का इस तरह से यूज करते हैं और जो फोन की स्क्रीन होती है आप देख रहे हो इस तरह से टच होती है बार बार हमारे फेस की स्किन को, जिसका बाद में यही डिसएडवांटेज फेस करना पड़ता है कि स्किन पे एक्ने पिंपल जैसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। हम डेली अपने फेस को तो फेस वॉश की हेल्प के साथ करते हैं क्लीन, बट जो ये स्क्रीन होती है इस पे भी काफी सारे जर्म्स होते हैं। तो आप लोगों ने फर्स्ट रेजोल्यूशन यही सेट करना है कि इसकी जो स्क्रीन है अच्छे से आप लोगों ने करनी है क्लीन। तो सेकेंड रेजोल्यूशन आप लोगों ने ये सेट करना है कि आपने अपना मॉइस्चराइजर रखना है अपने बाथरूम में, यानी कि सुबह बाथ लेने के बाद जब आप फेस को क्लीन करते हो फेस वॉश की हेल्प के साथ, साथ ही में जब आपका मॉइस्चराइजर भी पड़ा होगा आपकी फेस वॉश के साथ, तो आपको भूलेगा नहीं कि हमने फेस पे मॉइस्चराइजर भी करना है अप्लाई। क्योंकि जब हमारा मॉइस्चराइजर हमारे ड्रेसिंग टेबल पे होता है या हमारे रूम पे होता है तो हम अक्सर भूल जाते हैं, जब बात लेके बाहर आते हैं किसी ना किसी काम में अक्सर उलझ जाते हैं। मेरे साथ तो ऐसा ही होता है, मेरे अकॉर्डिंग हर मॉम के साथ ऐसा ही होता है, कोई ना कोई काम याद आ जाता है जिसका हमें मेजर डिसएडवांटेज ये फेस करना पड़ता है कि हम अपना मॉइस्चराइजर कर देते हैं स्किप। तो अगर आप चाहते हो कि हमारा मॉइस्चराइजर स्किप ना हो, जो बहुत ज़रूरी है फेस वॉश के बाद अप्लाई करना, तो ये रेजोल्यूशन सेट कर लो कि अपना मॉइस्चराइजर रखें अब अपने बाथरूम में। सो थर्ड skincare का रेजोल्यूशन आप लोगों के लिए ये होना चाहिए कि आपने डेज को कर लेना है सेट, यानी कि वीक के इस डे को हमने करना है अपनी स्किन को एक्सफोलिएट, यानी कि संडे आप सेट कर सकते हो। जैसे मैंने एक संडे डे सेट किया कि संडे को मैं स्किन को करती हूँ अच्छी तरह से एक्सफोलिएट, यानी कि स्क्रब का यूज करती हूँ, और then मैं स्क्रब का यूज करती हूँ थर्सडे को, यानी कि ये टू डेज मैंने फिक्स किए हुए हैं अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करने के लिए। तो अगर इस तरह से आप डेज को फिक्स कर लोगे, अपनी स्किन को अच्छे से एक्सफोलिएट करोगे, तो आपकी स्किन रहेगी हेल्दी। सो, इसी तरह से नेक्स्ट आपने ये सेट करना है कि वीक में एक डे ऐसा फिक्स कर लेना है जिस दिन आपने अपने फेस पे करना है फेस पैक को अप्लाई। तो कोई ना कोई डे जरूर फिक्स करें ताकि आप अपने फेस को अच्छे से कर सको। skincare का रेजोल्यूशन आप लोगों के लिए ये होना चाहिए कि आप लोगों को एक Fix morning skincare routine और night skincare routine को करना चाहिए क्रिएट। यानी कि हम डिफरेंट डिफरेंट skincare के प्रोडक्ट तो परचेज कर लेते हैं बट उनका स्टेप बाय स्टेप यूज नहीं करते। कभी दिल किया यूज कर लिया, कभी दिल किया स्किप कर दिया, जिसके कारण इतने महंगे महंगे जो skincare के प्रोडक्ट्स हैं उनका हमें बेनिफिट नहीं मिलता, रिजल्ट नहीं मिलता। तो आप ज़रूर सेट करें कि मॉर्निंग में आपने कौन से skincare के प्रोडक्ट यूज करने हैं और रात को आपने कौन से skincare के प्रोडक्ट करने हैं यूज। तो नेक्स्ट रेजोल्यूशन आप लोगों ने ये सेट करना है, जब भी किसी पार्टी या फंक्शन को अटेंड करके आना है, सबसे पहले आपने चेंज करने की बजाय अपने मेकअप को करना है रिमूव। तो अच्छे से मेकअप को पहले रिमूव करें, बाद में करें चेंज, क्योंकि हम अक्सर जब पहले क्लोथ्स को चेंज करना स्टार्ट कर देते हैं तो हम स्किप कर देते हैं मेकअप को रिमूव करना, इतने ज़्यादा टायर्ड होते हैं तो हम छोड़ देते हैं मेकअप को अच्छे से रिमूव करना। तो मैं आपको ये सजेस्ट करती हूँ, पहले अपना मेकअप अच्छी तरह से क्लीन करें, रिमूव करें, देन ही करें आप अपने clothes change. So next resolution हर किसी ने ये सेट करना है, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, कोई भी एज ग्रुप के हो, आप लोगों ने ये सेट करना है कि आपने अपना जो सनस्क्रीन है कभी भी स्किप नहीं करना, चाहे आप इंडोर हो चाहे आप आउटडोर हो, तो आपने हमेशा सनस्क्रीन को करना है अप्लाई। ये ना सोचे कि हम इंडोर हैं तो हमें सनस्क्रीन की कोई जरूरत नहीं है। सीजन चाहे कोई भी हो, चाहे आप इंडोर हो चाहे आप आउटडोर हो, सनस्क्रीन एक मस्ट प्रोडक्ट है skincare का। तो अगर आप इसको स्किप कर दोगे तो आपको स्किन रिलेटेड काफी सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो नेक्स्ट रेजोल्यूशन जरूर सेट करें, सनस्क्रीन को कभी भी स्किप ना करें। सो नेक्स्ट रेजोल्यूशन आपका ये होना चाहिए कि डेली हैंड क्रीम को अप्लाई करना चाहिए और डेली लिप बाम का भी करना चाहिए यूज। हम अक्सर स्किप कर देते हैं, जस्ट डेली मॉइस्चराइजर का यूज करते हैं, स्किन को एक्सफोलिएट करते हैं, बट अपने लिप्स को कभी भी एक्सफोलिएट नहीं करते। तो आप अपने हैंड्स को भी एक्सफोलिएट करो और अपने लिप्स को भी आप लोगों को करना चाहिए exfoliate. Next most important resolution आप लोगों ने ये फिक्स करना है कि आपने अपना स्लीपिंग टाइम करना है फिक्स। हमारा अक्सर स्लीपिंग टाइम कभी भी फिक्स नहीं होता, कभी हम लेट नाइट जागते हैं। तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करती हूँ कि अगर आप अपनी स्किन को हेल्दी देखना चाहते हो, मॉर्निंग में ग्लोइंग या फ्रेश देखना चाहते हो, तो अपना एक फिक्स स्लीपिंग टाइम जरूर कर लें सेट। तो लास्ट में एक रेजोल्यूशन आप लोगों ने ये डेफिनेटली सेट करना है कि साल में एक बार डर्मेटोलॉजिस्ट के पास आपने ज़रूर जाना है और अपनी स्किन को चेक करवाना है, ताकि आप जान पाओ कि जो आप skincare के प्रोडक्ट यूज कर रहे हो उनका कोई साइड इफेक्ट तो नहीं हो रहा आपकी स्किन पे, इन फ्यूचर कोई प्रॉब्लम तो नहीं फेस करनी पड़ेगी, आपकी स्किन अच्छी है, हेल्दी है, तो ज़रूर आप साल में एक बार डर्मेटोलॉजिस्ट के पास ज़रूर करें। सो गाइस, ये था मेरा आज का वीडियो। तो अगर आपको अपनी स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग रखना है तो ये 10 skincare के रेजोल्यूशन इस साल जरूर करें फॉलो। तो ये था मेरा आज का overall video and I hope guys you like this video. Then please guys do not forget to like, share and subscribe, and thank you so much for watching. Bye bye.